नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel FLAMETARGET में आपका स्वागत है। कृपया जो लोग नए हैं चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें, जिससे हमारा आने वाला हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। तो चलिए दोस्तों, आज हम प्रोटोजोआ से संबंधित कुछ प्रश्नों को देखेंगे जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन कह रहा है, पहला क्वेश्चन कह रहा है कि पैरामीशियम का सूक्ष्म केंद्रक होता है। तो ऑप्शन देख लेते हैं क्या है, diploid, polyploid, non reproductive, the main source of RNA, द्विगुणित, बहुगुणित, अप्रजाई, आरएनए का स्रोत। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर होगा द्विगुणित। ठीक है दोस्तों, इसमें डिप्लॉइड होता है क्योंकि दोस्तों यह पैरामीशियम में द्विगुणित होता है और यह क्या करता है कि जनन क्रियाओं को, को जो है नियंत्रित रखता है। क्या करता है? जनन क्रियाओं को नियंत्रित रखता है। इसमें जो होता है माइक्रो न्यूक्लियस में सभी डीएनए होते हैं। ठीक है दोस्तों, इसमें माइक्रो न्यूक्लियस में जो है सब सभी डीएनए होते हैं जो जीव में मौजूद रहते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे देख लेते हैं। दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से फ्लैजेलेट प्रोटोजोआ नहीं है। तो कौन सा इसमें पूछ रहा है, कौन सा प्रोटोजोआ जो है फ्लैजेलेट नहीं है। ऑप्शन देख लेते हैं, पैरामीशियम, यूग्लीना, ट्रिपेनोसोम, लीशमानिया। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर होगा पैरामीशियम, क्योंकि दोस्तों पैरामीशियम में जो है फ्लैजेला, कोई फ्लैजेला नहीं पाया जाता, जबकि यूग्लीना, ट्रिपेनोसोम, लीशमानिया इन सब में पाया जाता है। ठीक है दोस्तों, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं क्या कह रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि पैरामीशियम, नेक्स्ट क्वेश्चन है पैरामीशियम किस गण से संबंधित है। तो कौन सा गण है देख लेते हैं ऑप्शन, सिलियोफोरा, सिलिएटा, हाइमेनोस्टोमेटिडा, होलोट्राइका। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर होगा हाइमेनोस्टोमेटिडा, नंबर ऑप्शन नंबर सी। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि पैरामीशियम है, तो पैरामीशियम क्या है दोस्तों? अमोनोटेलिक, यूरिकोटेलिक, यूरिकोटेलिक, कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर होगा अमीनोटेलिक, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि पैरामीशियम, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि पैरामीशियम में साइक्लोसिस की परिघटना का संबंध होता है। तो ऑप्शन देख लेते हैं क्या है। ऑप्शन है उत्सर्जन, चलन, पाचन, प्रजनन। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर होगा पाचन, यानी कि डाइजेशन के द्वारा होता है। ठीक है दोस्तों, पर क्योंकि ये पैरामीशियम में क्या होता है, ये अमीबा की तरह ये भी दोस्तों होलोजोइक होता है। ठीक है, होलोजोइक होता है। यह सूक्ष्म कार्बनिक जितने भी कण होते हैं उन्हें क्या करता है, अंतर्ग्रहण कर लेता है, तथा जो खाद्य धानियाँ होती है, इसकी फूड वैक्यूल होती है, इसे पचा देता है। ठीक है दोस्तों, क्योंकि ये क्या करते हैं कि पाचन के समय इसकी जो खाद्य धानियाँ होती है दोस्तों वो गोल आकार की खड़ी दिशा में क्या करती है, घूमती, मतलब सुई की दिशा में घूमती रहती है, ठीक है, जिससे इनका पाचन संपन्न हो जाता है। और यह घटना क्या कहलाती है दोस्तों? यह घटना जो होती है वो साइक्लोसिस कहलाती है, ठीक है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, आप नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है ग्लोसिना पल्पेलिस किसका वाहक है? तो ये किसका वाहक है? ग्लोसिना पल्पेलिस, ठीक है दोस्तों, ग्लोसिना पल्पेलिस किसका वाहक है? तो ये निद्रा रोग, option number C, sleeping sickness का कारक है, ठीक है दोस्तों, क्योंकि यह ट्रिपेनोसोमा गैम्बिएंसिस नामक प्रोटोजोआ के काटने से होता है, ठीक है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन इसका कह रहा है कि नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बुचरेरिया के द्वारा फाइलेरियासिस जिस कारण से होता है वह है, क्या है दोस्तों? वह वह ऑप्शन देख लेते हैं, लसिका ग्रंथियों में अवरोध, रक्त कोशिकाओं में अवरोध, सिराओं में अवरोध या फिर धमनियों में अवरोध। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर होगा लसिका ग्रंथियों में अवरोध, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, ब्लॉक इन लिम्फ ग्लैंड, ठीक है दोस्तों, ब्लॉक इन लिम्फ ग्लैंड, क्योंकि ये मादा क्यूलेक्स इसका जो होता है वो वाहक होता है और अपना जीवन चक्र क्या करता है, दो पोषदों में यानी कि दो होस्ट में ये पूरा करता है, ठीक है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम देख लेते हैं क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सैंड फ्लाई किस रोग का, आ, किस रोग के रोगाणुओं को फैलाती है? सैंड फ्लाई किस रोग के रोगाणुओं को फैलाती है? तो ऑप्शन देख लेते हैं, काला आजार, टाइफाइड, निद्रा रोग, मलेरिया। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर होगा काला आजार जो है, काला आजार सैंड फ्लाई के द्वारा होता है, ठीक है दोस्तों। यह लीशमानिया नामक प्रोटोजोआ के कारण होता है। किसके द्वारा होता है? लीशमानिया एक प्रोटोजोआ है, उसके कारण ये होता है। इसमें क्या होता है कि ये रोगी को क्या हो, इसमें तेज बुखार आ जाता है, बहुत तेज इसमें बुखार आ जाता है, ठीक है दोस्तों। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि ट्राइकोसिस्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्राइकोसिस्ट का क्या कार्य है? तो ऑप्शन देख लेते हैं, बचाव एवं सुरक्षा के लिए, प्रजनन में सहयोग, विश्रामावस्था को प्राप्त करने के लिए या उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा option number A, offence and defence, यानी कि बचाव एवं सुरक्षा के लिए, ठीक है दोस्तों। ट्राइकोसिस्ट क्या होता है कि एक विशिष्ट प्रकार की राड जैसी संरचना होती है, राड लाइक स्ट्रक्चर होता है जो पैरामीशियम में पाई जाती है और यह क्या करती है, यह ऑफेंस एंड डिफेंस में कार्य करती है, ठीक है, बचाव एवं सुरक्षा के लिए होती है, ठीक है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिल्वर लाइन, सिल्वर लाइन तंत्र संबंधित है, तो किससे संबंधित है? इसका ऑप्शन देख लेते हैं, प्लाज्मोडियम से, एंटमीबा से, पैरामीशियम से या फिर साइकान से। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, या किससे संबंधित है? पैरामीशियम से, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है दोस्तों, किससे संबंधित है? पैरामीशियम से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम देख लेते हैं क्या है।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि लाल रुधिर कणिकाओं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल रुधिर कणिकाओं में सूफनर के बिंदु दिखाई देते हैं, तो किसमें दिखाई देते हैं? ऑप्शन देख लेते हैं, फाइलेरिया के कारण, मलेरिया के कारण, काला आजार के कारण या फिर जियार्डियासिस के कारण। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर होगा मलेरिया के कारण, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है दोस्तों, इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। मलेरिया रोग जो होता है ये प्लाज्मोडियम नामक प्रोटोजोआ के कारण होता है, जिसका वाहक क्या होता है? जिसका वाहक जो है मादा एनाफिलिस मच्छर होता है। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि प्लाज्मोडियम, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्लाज्मोडियम वाइवैक्स के संक्रामक चरण को कहा जाता है, तो क्या कहा जाता है? मेरोजोइट, साइजॉन्ट, स्पोरोजोइट या फिर ऊसाइट्स। ठीक है दोस्तों, तो इस खंडजाणु, साइजांट, बीजाणु, बीजाणुज या फिर युग्मक पुटी। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर होगा बीजाणुज। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि यह जो है यह छः से पंद्रह मिली छः से पंद्रह माइक्रोन क्या होता है, लंबा होता है। इसमें जो है कोशिका रिक्तिकाएँ बन जाती हैं और यह जो स्पोरोजॉइंट अवस्था या इसको क्या करती है, संक्रामक कर देती है। ठीक है, संक्रामक कर देती है। तो ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे। यदि वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।